नमस्कार, मैं भाग्यश्री। INBCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
corona के बढ़ते मामलों से निवेशक निराश, एफपीआई ने बाजार से निकाले 929 करोड़ रुपए और 50 रुपए में बिक रहा 30 रुपए का नारियल पानी। बेंगलुरु, हैदराबाद से हो रही आवक।
खुदरा ब्रोकिंग कंपनी अपस्टॉक ने अपने ग्राहकों को सुरक्षा में सेंध के लिए सतर्क किया है। उड़ाए गए डाटा में उपभोक्ताओं के संपर्क और अपना केवाईसी ब्यौरा शामिल हो सकता है। हालांकि इसके साथ ही कंपनी ने भरोसा दिलाया है कि ग्राहकों का कोष और प्रतिभूतियां पूरी तरह सुरक्षित है।
मोबीक्विक, फेसबुक और लिंक्डइन जैसे संगठनों में डेटा में सेंध की खबरों के बीच यह घटनाक्रम सामने आया है। कंपनी के प्रवक्ता ने ईमेल से भेजे जवाब में कहा कि हमारे डाटाबेस तक अनधिकृत पहुंच के दावों का ईमेल मिलने के बाद हमने एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा कंपनी को तीसरे पक्ष की डाटा वेयरहाउस प्रणाली में रखे गए केवाईसी डेटा में सेंध की जांच को कहा है। Bureau report, INBCN news.
Portfolio विदेशी निवेशकों एफपीआई ने अप्रैल में अब तक भारतीय बाजारों से 929 करोड़ रुपए निकाले हैं। कोविड-19 संक्रमण के मामले बढ़ने के बीच आर्थिक पुनरुद्धार प्रभावित होने की आशंका के चलते विदेशी निवेशक भारतीय बाजार से निकासी कर रहे हैं।
इससे पहले मार्च में एफपीआई ने भारतीय बाजारों में 17,304 करोड़ रुपए, फरवरी में 23,663 करोड़ रुपए और जनवरी में 14,649 करोड़ रुपए डाले थे। डिपॉजिटरी के आंकड़ों के अनुसार 1 से 9 अप्रैल के दौरान विदेशी निवेशकों ने शेयरों से 740 करोड़ रुपए और ऋण या बॉन्ड बाजार से 189 करोड़ रुपए निकाले हैं। इस तरह उनकी शुद्ध निकासी 929 करोड़ रुपए रही है। कोटक सिक्योरिटीज के कार्यकारी उपाध्यक्ष बुनियादी शोध प्रमुख रश्मिक ओझा ने कहा कि कोविड के मामले बढ़ने तथा डॉलर की तुलना में रुपए में गिरावट की वजह से एफपीआई निकासी कर रही है। Bureau report, INBCN news.
और इन सिटी के बढ़ते तापमान में लोग अपना गला तर करने के लिए जूस और नारियल पानी का सहारा ले रहे हैं। लोग तेज धूप में अपने स्वास्थ्य पर गलत परिणाम ना हो, इसलिए बर्फ से बने पेय को अधिक तरजीह ना देते हुए नारियल पानी को ही अधिक सुरक्षित समझते हैं।
दोपहर के समय तो ऐसी नौबत आ जाती है कि लोग बर्फ के शरबत से अधिक नारियल पानी से अपने गले को तर कर रहे हैं। व्यापारियों ने बताया है कि गर्मी को देखते हुए बाजार में नारियलों की आवक बढ़ गई है। अभी रोजाना 8 से 10 गाड़ियों की आवक हो रही है। नारियल अभी बेंगलुरु, आंध्रा के हैदराबाद से आ रहे हैं। अप्रैल आते ही नारियल पानी पीने वाले की संख्या में काफी बढ़ोतरी हो गई है। इस समय शहर के कोने कोने में नारियल से लदे ठेलों को देखा जा सकता है। डिमांड के चलते इनके भाव भी 30 रुपए से बढ़कर 50 रुपए हो गए हैं। वहीं गन्ने के रस का काउंटर लगवाने वाले व्यापारी ने बताया कि गन्ने का रस पीने वालों में भी बढ़ोतरी हुई है, लेकिन corona के कारण लोग नहीं आ रहे हैं।
Bureau report, BCN news.
गर्मी बढ़ने के साथ ही बाजार में हरी सब्जियों के भाव भी बढ़ गए हैं। इससे पत्ता और फूल गोभी सहित कुछ सब्जियों को छोड़कर अन्य के दाम बढ़े हुए हैं। इस समय भिंडी, टिंडा और मुंगना 60 रुपए प्रति किलो बिक रहा है।
वहीं गर्मी बढ़ने से मेथी की आवक भी कम होने लगी है, जिससे ये भी 50 रुपए प्रति किलो से ऊपर पहुंच गई है। व्यापारियों के अनुसार अभी फूल और पत्ता गोभी की आवक बाहर से अच्छी होने के चलते इनके भाव में कोई बढ़ोतरी नहीं है। वहीं पालक 40 रुपए प्रति किलो बिक रही है। टमाटर भी 20 से 25 रुपए प्रति किलो बताए जा रहे हैं। कटहल के भाव 50 से 60 रुपए प्रति किलो चल रहे हैं। तापमान में शरीर को ठंडक पहुंचाने वाली खीरा की भी मार्केट में आवक शुरू हो चुकी है। आसपास के गांव से किसानों द्वारा मार्केट में खीरा ला रहे हैं। चिल्लर व्यापारियों द्वारा खीरा के भाव 40 से 50 रुपए प्रति किलो तक बता रहे हैं। ककड़ी की भी आवक आसपास से बनी हुई है। Bureau report, BCN news.
Vitamin C का सेवन करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और इन स्थिति में बढ़ते corona के प्रकोप के चलते दवाइयों की दुकानों पर जहां विटामिन सी की गोलियों की डिमांड हो रही है, वहीं बाजारों से खट्टे फलों की खरीद भी अधिक की जा रही है।
बाजार में पाइनएप्पल और नींबू की मांग बढ़ी है। इसके साथ ही पपीता की बिक्री भी अच्छी हो रही है। इस समय नींबू क्वालिटी अनुसार बिक रहा है। 10 रुपए में छोटे 3 नींबू और बड़े 2 ही मिल रहे हैं। वहीं पाइनएप्पल भी 30 से 40 रुपए प्रति नग मिल रहा है। पपीता 40 रुपए प्रति किलो चल रहा है। इस समय डॉक्टर corona वायरस का असर कम करने व रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए विटामिन सी का अधिक से अधिक सेवन करने की सलाह दे रहे हैं, जिसके कारण विटामिन सी की गोलियों व फलों की डिमांड बढ़ी है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
Corona के बढ़ते मामलों से निवेशक निराश, एफपीआई ने बाजार से निकाले 929 करोड़ रुपए। और 50 रुपए में बिक रहा 30 रुपए का नारियल पानी, बेंगलुरु हैदराबाद से हो रही आवक।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।